So guys this is Meux जो कि France के अंदर है एंड डिज्नीलैंड से काफ़ी पास है। So if you are planning to visit France then you may give a chance to Meux because ये इतनी ब्यूटीफुल सिटी है ना, इतनी ब्यूटीफुल सिटी है, मैं आपको क्या बताऊँ, यहाँ का वाइब ही अलग है। मैं तो जाने वाली थी यहाँ पे, बस रुकने के लिए आई थी क्योंकि यहाँ accommodation सस्ता था, बट मुझे इतना अच्छा लगा कि मैंने डिसाइड किया कि मैं इसे एक पूरा दिन दूंगी और घूमूंगी। ये जो दिख रहा है ना आपको, ये म्यूज़ियम है। एंड इसके अलावा ये जो लेक था ना, माशाल्लाह <laughs> क्या तो लेक था, देख के मज़ा आ गया।
ना एंड ना
यहाँ पे बहुत बड़ा सा एक बोट रखा था जो कि बहुत ही सुपर्ब था, प्लस इसका आसमान और जो रोड का वाइब था ना, आप जब जाओगे ना आप तभी एक्सपीरियंस कर सकते हो। तो मैं तो बोलूँगी भाई जाओ इधर, इधर का आसमान देखो, इधर पे जो चिड़िया घूम रही है वो सब देखो और मज़े करो।
तो गाइस यहाँ पे एक बहुत बड़ी सी क्रूज़ है और क्रूज़ के अंदर रेस्टोरेंट है, तो मैं आपको उसका पूरा व्यू दिखाती हूँ, बहुत ही ब्यूटीफुल है। तो देखो आप सबसे पहले यही चीज़।
सच्ची बताना, आपने इतना क्यूट सा क्रूज़ देखा है जिसके अंदर रेस्टोरेंट हो, मतलब ये हिलता डुलता नहीं है। यहाँ जब शाम हो जाती है ना तो इधर पार्टी होती है, लोग आते हैं अपना बियर वियर जो भी पीते होंगे पता नहीं, पर मैंने अपनी खिड़की से देखा था। मेरा ना जस्ट रूम इसके सामने ही था और वो भी बहुत ही प्यारा सा था। मैंने हॉस्टल लिया था क्योंकि हॉस्टल में कम खर्चा पड़ता है। प्लस यहाँ पे अगर आप रहते हो ना तो डिज्नीलैंड जस्ट आपको पड़ेगा ट्वेंटी मिनट्स दूर। एंड अगर आपको आईफिल टावर जाना है तो भी उसका डिस्टेंस यहाँ से इतना भी दूर नहीं है, आप आराम से जा सकते हैं। एंड यहाँ पे जो लोग हैं वो भी काफ़ी अच्छे हैं, तो I don't think so आपको कोई इश्यू होना चाहिए। Transport everything is available. And यहाँ पे सबसे अच्छी बात है कि यहाँ के लोग प्लस यहाँ की जो शॉप्स हैं, शॉप्स बहुत नियर बाय अवेलेबल थी, इसीलिए भी मुझे ये जगह काफ़ी पसंद आई। सो अगर आपको जाना है France के अंदर और कोई चीप जगह स्टे करना है, चीप इन टर्म्स ऑफ पैसे, सो अगर आपको ऐसी जगह जाना है तो I think meux आपके लिए एक बहुत बढ़िया ऑप्शन हो सकता है। एंड मैं जस्ट यही बताना चाह रही थी कि आपको कौन से कौन से cheap accommodation प्लस सुंदर जगह मिलेंगी जो कि आप कह सकते हो hidden gems of France. And ये Paris के इतना पास है ना, इतना पास है, आपको जस्ट दो तीन ट्रेन बदलनी है and then you reach there. आप देखो यहाँ पे पंछी कितने प्यारे लग रहे हैं। और पता है आपको ये सब ना एक ही डायरेक्शन में जा रहे थे, direction in the sense shape बना रहे थे अलग-अलग, इतने सारे। मैंने तो यहाँ पे खड़े होके बहुत सारे रील्स भी बनाए, अगर आपको चेक करना हो तो मेरे इंस्टाग्राम पे चेक कर सकते हो। एंड यहाँ पे एक पार्क भी था, जो पार्क ना इतना बड़ा पार्क था, वहाँ पे लोग बड़ा चिल कर रहे थे क्योंकि जो तालाब है उसके पास था, तो अच्छी अच्छी हवाएं भी आ रही थी। और ये ज़्यादा गर्मी का टाइम नहीं था, ना ही ज़्यादा सर्दी का टाइम था, ये आप कह लो कि ऑटम का टाइम था जब पत्ते वत्ते झड़ते हैं, चालू ही होने वाले होते हैं। तीन चार दिन बाद ऑटम चालू हो गया था इसके। एंड ये वीडियो मैं काफ़ी लेट पोस्ट कर रही हूँ, बट I hope कि आप मुझे सब्सक्राइब करो, लाइक करो, शेयर करो एंड इन्जॉय करो ये जो भी व्यू आप देख रहे हो।